Ten reasons why Bengalis are crazy about Durga Puja. दस ऐसी चीज़ें जिसकी वजह से बंगालीज durga puja के लिए क्रेजी है। पहला है अड्डा। durga puja एक ऐसा टाइम होता है जहाँ पे आप अपने दोस्तों से, अपने फैमिली से बहुत दिनों बाद मिलते हैं। भले ही एक बंगाली कहीं भी हो, durga puja के टाइम तो अपनी फैमिली, अपने दोस्तों के पास आता ही है। सब काम छोड़ के, नौकरी छोड़ के, बिजनेस छोड़ के एक बंगाली durga puja में ज़रूर आता है। और दोस्तों वही ऐसा टाइम होता है जब सारे दोस्त इकट्ठा होते हैं। कहीं भी रहता हो वो दोस्त, कहीं भी काम करता हो, कहीं भी नौकरी करता हो, पर durga puja के टाइम सारे दोस्त इकट्ठा होते हैं। बहुत सारे घर ऐसे भी हैं कि durga puja के टाइम पूरी फैमिली इकट्ठा होती है और durga puja के पंडाल में बैठ के जम के अड्डा होता है, जम के बातें होती है, हर चीज़ के बारे में बातें होती है, भले वो पॉलिटिक्स हो, रिलेशनशिप हो या फिर और कुछ, बातें बहुत होती है। अड्डा मारना एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट हिस्सा है durga puja का। दूसरी इम्पॉर्टेंट चीज़ है फूड। बंगालीज तो खाली पेट रह नहीं सकते, वो जहाँ जाएंगे वहाँ पे खाना तो चाहिए होगा। और durga puja Bengalis का सबसे बड़ा फेस्टिवल है, तो वहाँ पे हम खाने को कैसे पीछे छोड़ सकते हैं। आप किसी भी पंडाल में जाइए, कहीं भी जाइए, वहाँ पे आपको भरे हुए मिलेंगे स्टॉल। भले ही आप भोग खाए, खिचड़ी खाए पंडाल में या फिर बाहर चिकन रोल खाए। बिरयानी, फ़िश फ्राई, घुगनी, मांगशो, लूची और दोस्तों ऐसे फुचका, चाट, ये सब कुछ खाने का durga puja के टाइम एक अलग ही मज़ा है। और ज़्यादातर लोग खाने ही जाते हैं durga puja pandal के पास जो स्टॉल लगे हुए होते हैं, और भी कई सारे आउटलेट्स में durga puja के टाइम खाने का एक अलग ही मज़ा है। और दोस्तों durga puja में फूड इसलिए भी इम्पॉर्टेंट है क्योंकि बहुत सारे दोस्त, फैमिली सब इकट्ठा होते हैं, तो खाना तो आएगा ही आएगा, खाना तो इम्पॉर्टेंट होगा ही होगा। तीसरा है durga puja बच्चों के लिए बहुत इम्पॉर्टेंट होता है, क्योंकि लगभग हर एक पंडाल में कुछ ना कुछ इवेंट चल रहे होते हैं। ड्राइंग कंपटीशन हो गया या फिर म्यूज़िकल चेयर हो गया, अंताक्षरी हो गया, डम शराड्स हो गया, कुछ ना कुछ इवेंट चलता ही रहता है। अ, बहुत सारे durga puja में durga puja से पहले स्पोर्ट्स, स्पोर्ट्स भी होता है। बहुत सारे durga puja में durga puja से पहले कई सारे स्पोर्ट्स भी होते हैं, रेस भी होता है, क्रिकेट फुटबॉल मैचेस भी होते हैं। तो बच्चों के लिए तो durga puja मतलब मज़े के पाँच छः दिन, स्कूल की छुट्टी, पढ़ाई की छुट्टी, बस सारा दिन प-, पंडाल में उछलते कूदते रहो। मेरे को याद है बचपन में मैं बिल्कुल नए कपड़े पहन के durga puja pandal में जाता था और शाम को आते आते पूरा धूल मिट्टी में गंदा होके आता था। उसके बाद हमारी चाइल्डहुड मेमोरीज़ भी durga puja से ही बनती है। मेरी तो इतनी यादें हैं durga puja से जुड़ी हुई, इतनी यादें हैं कि मैं अगर सोचने बैठूँ तो पूरा दिन निकल जाता है। durga puja में बचपन से लेके मैंने कितना एंजॉय किया, कितना मज़े किया। तो बच्चों के लिए तो durga puja बहुत बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। चौथा है ग्रैंड पंडाल्स, बड़े-बड़े पंडाल्स और durga maa की मूर्ति, स्पेशली अगर आप बंगाल में हैं तो।
इतने बड़े, इतने शानदार, इतने ग्रैंड पंडाल्स बनते हैं वहाँ पे कि आपने एक बार देख लिया तो आप देखते ही रह जाएंगे। अगर किसी ने पहले durga puja नहीं देखी, वो बंगाल में durga puja नहीं देखी और वो पहली बार गया है बंगाल में, तो उसकी आंखें फटी की फटी रह जाएंगी। इतना शानदार पंडाल, इतना शानदार क्रिएटिव वर्क होता है, इतना शानदार थीम बनता है, इतना बेहतरीन डेकोरेशन होता है अंदर, इतना बारीक काम होता है कि बस आप तारीफ़ करते हुए नहीं थकेंगे। उसके ऊपर से durga maa की मूर्ति देख के हैरान हो जाएंगे। इतना क्रिएटिव होते हैं बंगाल में आर्टिस्ट लोग, स्पेशली कुमारटुली के आर्टिस्ट, इतना बढ़िया durga maa की मूर्ति बनाते हैं थीम के हिसाब से, बिल्कुल एकदम क्रिएटिव वे में कि मज़ा आ जाएगा। पांचवा है ढाक और धुनुची। धुनुची की स्मेल जैसे ही आनी स्टार्ट होती है, बस लगने लगता है कि बस durga puja आसपास ही है, कोई पंडाल आसपास ही होगा और शायद ही कोई ऐसा बंगाली होगा जो ढाक की आवाज़ सुन के पैर उसके थिरकने ना लगे, वो डांस करना शुरू ना कर दे। शायद ही ऐसा कोई बंगाली होगा जो ढाक की आवाज़ से नाचना ना शुरू करे। जिसने अपनी ज़िंदगी में कभी डांस नहीं किया वो भी ढाक की आवाज़ में नाचने लगता है। ढाक की आवाज़ है ही ऐसी। durga puja durga puja फीलिंग ढाक की आवाज़ और धुनुची की स्मेल से ही होने लगती है। छठी चीज़ है durga puja में जो बंगालीज़ को क्रेज़ी करती है, क्रेज़ी बनाती है, वो है नए कपड़े। पाँचों के पाँचों दिन सुबह शाम नए नए कपड़े पहनते हैं जो लोग पूजा पंडाल में जाते हैं। बचपन से हम लोग वेट करते थे, मम्मी पापा और भी जितने भी रिलेटिव्स होते थे वो हमारे घर आते थे या हम उनके घर जाते थे नए कपड़े लेके। नए कपड़े हम लोग गिफ्ट करते थे, हमको भी बहुत सारे नए कपड़े गिफ्ट में मिलते थे। अभी भी ये हम लोग जो ट्रेडिशन है वो उसको हम फॉलो करते हैं। हम लोग एक दूसरे को नए कपड़े गिफ्ट करते हैं, हमको भी बहुत सारे नए कपड़े गिफ्ट मिलते हैं। तो ये एक बहुत बड़ा एक्साइटमेंट होता है durga puja में कि नए कपड़े पहनने को मिलता है। सातवीं इंपॉर्टेंट चीज़ है durga puja में इवेंट्स, स्पेशली दिल्ली में। मैं दिल्ली से हूँ, दिल्ली में durga puja में ज़्यादा मैं रहता हूँ, तो यहाँ पे हर रोज़ शाम को कोई ना कोई इवेंट होता है हर एक पूजा पंडाल में। या कोई रॉक बैंड आता है या कोई फेमस आर्टिस्ट आते हैं, जैसे कि शान हो गए, उषा उत्तप हो गए, ऐसे बड़े-बड़े आर्टिस्ट आते हैं। उसके बाद और भी जैसे बाउल डांस होता है, अपने लोकल लोग डांस करते हैं, गाना गाते हैं। ये शाम बिल्कुल मस्तानी होती है durga puja में। durga puja की शाम ऐसी होती है बिल्कुल चकाचौंध, बिल्कुल गाने बजाने वाली, डांस करने वाली शाम होती है। तो durga puja में जो शाम को इवेंट्स होते हैं वो शानदार होते हैं। आठवां चीज़ है durga puja से पहले durga puja की प्रिपरेशन करना। अगर आप लोग durga puja में कोई काम करते हैं, किसी एसोसिएशन से बिल्कुल क्लोजली जुड़े हुए हैं, तो आपको भी ये पता होगा durga puja से पहले मूर्ति बुक करना, टेंट बुक करना, पंडाल वाले से बात करना, ढाकी बुक करना, हज़ारों काम होते हैं, हज़ारों काम होते हैं durga puja से पहले। सब कुछ ऑर्गेनाइज करना, अगर आप कल्चरल में हैं तो कौन से इवेंट कब होंगे, किसको बुलाना है इस बार, मूर्ति, इस बार पंडाल का थीम क्या होगा, ये सब कुछ। मतलब इतना मज़ा आता है ये सब करने में कि इंसान पूरा साल वेट करता है यार कब durga puja आए और मैं durga puja में काम करना स्टार्ट करूँ। जैसे कि दोस्तों दिल्ली में मैं जिस durga puja में जाता हूँ वहाँ पे डेकोरेशन भी हम लोग खुद ही करते हैं, वहाँ पे हर चीज़ बुक करना, हर चीज़ करना हम लोग खुद ही करते हैं। हम लोग हर संडे हम लोग दोस्त लोग मिलते हैं और प्लान करते हैं कैसे क्या करना है, फिर उसको हम एग्जीक्यूट करते हैं। और जब ये सारा एग्जीक्यूशन एकदम हो जाता है और लोग तारीफ़ करते हैं कि वाह क्या पंडाल बना है, वाह कितना सुंदर थीम है, वाह durga maa की मूर्ति कितनी अच्छी है इस बार, इस बार इवेंट्स कितने अच्छे हो रहे हैं, तो अंदर से एक फीलिंग आती है वाह यार कुछ हमने कर दिखाया, बढ़िया काम किया। तो durga puja से पहले जो प्रिपरेशन होती है वो भी बहुत मज़ा आता है उसमें। नौवीं चीज़ है दोस्तों विसर्जन। मेरी लाइफ में विसर्जन का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट हिस्सा है। विसर्जन में मेरे को सबसे ज़्यादा मज़ा आता है। जब दोस्तों सिंदूर खेला होता है तब तो वो इम्पॉर्टेंट है ही, उसमें तो बहुत मज़ा आता ही है। सब लोग जब एक दूसरे को सिंदूर लगाते हैं, मैं मेरे को फोटोग्राफी करने का भी बहुत शौक़ है, तो सिंदूर खेला के दिन मैं जम के फोटोग्राफी करता हूँ, बहुत मज़ा आता है मुझे। उसके बाद ठाकुर उठाना, बोलो बोलो दुर्गा माई की जय का जो वो आवाज़ है, आसचे बछर आबार हबे की आवाज़ है, वो दिल को छू लेती है। उस समय दोस्तों विसर्जन के टाइम इतना जोश होता है, इतना जोश होता है, जो लोग ठाकुर उठा रहे हैं, बोलो बोलो दुर्गा माई की जय बोल रहे हैं, इतना जोश, मतलब इससे ज़्यादा जोश शायद ही पूरे साल कभी होता होगा किसी के अंदर, किसी बंगाली के अंदर, जो जोश विसर्जन में होता है। और जब माँ दुर्गा को हम विसर्जित कर देते हैं उसके बाद हमारी आंखों में आंसू होते हैं। पर दोस्तों आंखों में आंसू लेके हम ये ज़रूर बोलते हैं आसचे बछर आबार हबे, और फिर से हम तैयारी में जुट जाते हैं। durga puja के हर एक रिचुअल, चाहे वो अष्टमी में पुष्पांजलि हो, शोंधी पूजो हो, ऐसे कई सारे रिचुअल हर रोज़ एक एक्साइटमेंट आपके दिल में बना के रखती है। दसवां इंपॉर्टेंट चीज़, और ये सबसे इंपॉर्टेंट है कि durga puja एक बंगाली के लिए उसकी कल्चरल आइडेंटिटी है। बंगाल में लोगों को उतना पता लगता है कि नहीं पता नहीं, पर मैं जब बंगाल से बाहर हूँ, मैं दिल्ली में हूँ, यहाँ पे हमारी आइडेंटिटी ही durga puja है। सब लोग इसी का वेट करते हैं कि ये बंगालीज़ है और ये durga puja सेलिब्रेट करते हैं। साल में एक बार ये इतना बड़ा फेस्टिवल अरेंज करते हैं जहाँ पे पूरे दिल्ली के सारे लोग इकट्ठा होते हैं, चाहे वो पंजाबी हो, मराठी हो, जो भी हो, वो बंगालीज़ के साथ मिलके durga puja मनाते हैं। इसलिए हमारी आइडेंटिटी बन चुकी है बंगाल के बाहर कि durga puja Bengalis करते हैं। इसके अलावा durga puja पूरे वर्ल्ड में फेमस हो चुका है। कोलकाता का durga puja तो फेमस है ही, कोलकाता का durga puja, बंगाल का durga puja तो शानदार होता ही है, और अब ये हमारी आइडेंटिटी भी बन चुकी है।